आज हम गुड मूफली से पहुत ही प्यारे लड्डू बनाएंगे जिसे देखके तो आप रही नहीं पाएंगे आप भी पक्कर डिशाइड कर लेंगे कि इस लड्डू को तो हमें बनाना ही है ये पहुत ही ज़्यादा अच्छे बनते हैं मैं आपको एक लड्डू को कितने ज़्यादा सौट है ये देखे बाहर से क्रिस्पी और अंदर से एकदम नरम तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं नमस्ते मेरी प्यारी यूटूब फैमिली कैसे हैं आप सब मैं आज रखते हूं कि आप सब पहुत अच्छे होंगे और आप अपना ख्याल भी करेगा अगर आप मुमफली और गुड़ के लड्टू बना देंगे तो सभी चट कर जाएंगे इतना सब्सक्राइब बनेगा आपको मेरे ही तरीके से बनाना है अपना तरीका पिल्कुल भी आपको नहीं लगाना है क्यूंकि इस रेस्पी में कॉंसेंट्रेट होना पहीं जरूरिया है आप मेरे वीडियो को पहले पूरा वाज करिएगा उसके बाद ध्यान से सुनिएगा समझेगा मैं क्या बोलते हूं और क्या मैं कहती हूं उसी तरीके से आपको बनाना है और वीडियो अगर आपको मेरे अच्छी लग जाएगी इतनी सी भी पसंद आजाएग तो लाइक करना ना भूलेगा लाइक कर दीजेगा आप एचल पे नए है आफ या पर इस टाइम आए गए है तो चैनल को मेरे सब्सक्राइब करके ही जाएगा सब्सक्राइब लालकल का है और फ्ली में सब्सक्राइब है साइड वे दिये लेकिन छोटी सी गंती भी होगी उसे भी आपको आल पे क्लिक कर लेना होगा और आप मेरे इस्टाग्राम को भी पॉलो कर लीजे अगर अभी तक नहीं किये है तो लिंक मेरे डीप सिक्सन में दे रखा है गुड और मूमफली के लड़ू बनाने के लिए हमें चाहिए मूमफली यानि की पीनट्स इसे मैंन गरम होने के लिए चड़ा दिया है और सारी पीनट्स को हम डाल देंगे पैन में और इसे हम ड्राय रोष्ट करेंगे इसमें घी वगएरा कुछ भी नहीं डालना है अच्छी तरीके से हम फ्लेम को धीमी रखेंगे और धीमी आज में अच्छे से अपनी सारी पीनट्स को र हम देना कलर आग अच्छी रहएं तो अच्छी से अगर भुन जाएगी तो चिल के इसी तरीके से उतर जाएंगे एकदम किलीन हो जाएगी तो अब हम सारी मुम फली को अपने निगाल लेंगे एक पेट में और इसकेचिल्के उतारेंगे हम हम ले लेंगे कोई एक साफ कपड़ा और इस तरीके से फैला देंगे और इसके उपर हम डालेंगे सारी पीनर्स को ध्यान रखें पीनर्स ठंडी होनी चाहिए मुँफली अच्छी तरीके से ठंडी हो जाए अब आपको डालना है ऐसे हम डाल देंगे और बच्छी वे कपड़े से इस तरीके से रगड के साफ करेंगे ऐसे करेंगे न तो छिलके उतारना काफी आसान हो जाता है और सारे छिलके बहुत ही इजली निकल भी जाते हैं ये देखे छिलके कितने अराम से निकलने लगे हैं तो बिल्कुल इसी तरीके से हमें सारे छिलके अपने उतार देने हैं सारे मूफली के उपर से आप चाहें तो हाथ से भी निकाल सकते हैं ऐसे भी देखिए ऐसे निकालना असान होता है तो आपको जैसा ठीक लगे आप उसी तरीके से निकाल सकते हैं अगर मूफली अच्छे से रोष्ट होती है भुनी हुई होती है तो इस तरीके से काफी जली निकल जाते हैं चिलके इसी तरीके से हम सारे चिलके को अपने निकाल देंगे सारे चिलके मैंने उतार दिये हैं और देखिए मुफली कितने अच्छी तरीके से क्लीन हो गई है साफ हो गई है तो अब हम आगे का प्रोसिस करते हैं मैंने ये कडाही चड़ा दी है गरम होने के लिए और ध्यान रखे आप जिसमें चिक्की बनाए या फिर ये लड्डू बनाए गुड़ आपको जब भी कभी मेल्ट करना हो तो आप मोटे तले का बरतन अच्छी तरीके से हम इसे मेल्ट होने देंगे और इसमें हम डाल देंगे एक टेबल स्पून देशी घी और अच्छी तरीके से घी को भी हम गुड के साथ मेल्ट करेंगे पिघल जाने देंगे घी डालने से एकदम लाइट होता है कलर गुड का और फ्लेम अगर हाई कर देंगे तो फिर गुड का कलर एकदम डार्क हो जाएगा एकदम जल जाएगा फिर जला जला सा टेस्ट आएगा इसलिए आप फ्लेम एकदम धीमी ही रखिएगा देखे गुड धीरे-धीरे से मेल्ट होने लगा है पिघलने लगा है थोड़ा सा मैसे इस पैचुला से मैश करते रहेंगे प्रिस करते रहेंगे ताकि टुकड़े अच अच्छी तरीके से मैल्ट हो चुका है और ऐसे ही धीमी आच में आपको भी मैल्ट करना है कलर देखिए इसका कितना लाइट है कुछ लोग देखिए गलती क्या कर देते हैं कि हाई फ्लेम रखते हैं और हाई फ्लेम में गुड को मैल्ट करते हैं तो इसका कलर एकदम कटोरी मिलेंगे थोड़ा सा पानी और कुछ ड्रॉफ हम इस तरीके से डालेंगे पानी में और अच्छी तरीके से ठंड़ा होने देंगे उसके बाद हम देखेंगे कि यह लडू बनाने की कंसिस्टन्सी में आ गया है या फिर अभी नहीं आया है ठंडा होने के बाद हम देख लेते हैं इसे इस तरीके से निकालके तो ये देखिए अभी ये तूट बिल्कुल नहीं रहा है ये खिंच रहा है आप देख रहे हैं कैसे खिंच रहा है इस तरीके से तो ऐसा नहीं खिंचना चाहिए इस तरीके से अगर खिंचेगा तो दात मे चिपक जाएगा खाते समय तो आप ध्यान रखिएगा ये तूटना चाहिए ऐसे हम खीचेंगे तो ये तूट जाएगा तो अब ही हमें इसे और पकाना होगा अच्छी तरीके से और फ्लेम धीमी ही रहने देंगे हम गुड को मैंने थोड़ी देर और चलाते हुए पका लिया है वापस से चेक करेंगे थोड़ा सा ड्रॉफ डालने के बाद ठंडा होने देंगे और ठंडा होने के बाद ही हमें इसे चूणना है क्योंकि काफी जादा गरम होता है ठंडा होने के बाद हम इसे चेक करेंगे और जैसे उठा के आप इसे दबाएंगे तो वैसे यह अलग हो जाएगा इस तरीके से तूटकर अलग हो जाएगा तो समझ जाएगे कि अच्छी तरीके से आपने गुड को पका रखा है बिल्कुल इसी तरीके से यह देखे टूट रहा है और अब हम इसमें एक सिक्रेट डालें सिक्रेट हमारा यह है कि हम इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच के करीब बेकिंग सोड़ा जिसे मीठा सोड़ा बोलते हैं और अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे अभी इसका रियाक्शन देखना आप इससे कलर लाइट हो जाएगा और थोड़ा सा फूल भी जाएगा य क्योंकि ठंड का मोसम है तो यह काफी जल्दी से सेट हो जाएगा और अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे अच्छे से देखिए मैंने मिक्स कर लिया है अगर आपको चिक्की बनाना हो तो फटा-फट से ग्रीस करके किसी थाली में जमा दीजिए या फिर आप चॉपिंग अच्छी तरीके से बेल के बना सकते हैं हम तो इसके लड्डू बनाने वाले हैं इसलिए हमें ऐसे चोटे चोटे इसके टुकडे कर लेने होंगे इस तरीके से और इसे हम इस्पून को ग्रीस करेंगे और ग्रीस करने के बाद इस्पून को इसे हम एक प्लेट में निकाल के इसी तरीके से रख लेंगे इस्पून को मैंने ग्रीज कर रखा है देशी घी से इस तरीके से हम निकालेंगे और इसे एक थाली पे रख लेंगे इस तरीके से क्या होगा कि हम जलेंगे भी नहीं और लड्डू का सेथ देना एकदम आसान हो जाएगा ऐसे आप चाहें तो किसी की हिल्फी भी ले सकते हैं घर पे इसी तरीके से हमें सारे लड्डू बना लेने होंगे और अभी तो फिलाल इतना ठंडा हो गया है कि मैं इसे हास से टच कर सकती हूँ हास को अच्छी तरीके से ग्रीज करना है और लड्डू अपने हिसाब से आपको बना लेने हैं कितने बड़े चोटे आपको बनाने हैं इस तरीके से और ये प्रोसेस काफी ज़्यादा जल्दी करना होगा आप हेल्फ ले लीजेगा घर पे मम्मी सिष्टर किसी की भी और इस तरीके से देखे लड्डू हम बना लेंगे कितने बढ़िया लड्डू लग रहे है ना इसी तरीके से लड्डू हमें सारा बना ले रहा है अपना मैंने अपने सिश्टर की हेल्फ ले ली है आप अपने मम्मी के भी हेल्फ ले सकते हैं क्योंकि ये प्रोसेस काफी जादा जल्दी करना है ये देखिए कितने अच्छी तरीके से लड़ू बने है एकदम साइंग करते वे और कडाही को कैसे साफ करना है वो भी मैं आपको बताती हूँ इसमें डालना है पानी और पानी को रख देना है हाई फ्लेम पे गरम होने के लिए जैसे ही पानी गरम हो जाएगा आप साइड में इस पैंचुला के सारे ऐसे ऐसे करेंगे आप भी ऐसे जरूर बनाएएगा एक एक ट्रिक को फॉलो करिएगा तो मुझसे भी जादा अच्छे आपके लड़ू बनकर तयार हो जाएगे और कितने हाट बने हैं आवास सुनिए इनकी देखें कितने अच्छे है ना और खाते ही मुँ में घूल जाएंगे जाते ही तो ऐसे लड़ू अगर मिल जाए तो खाने की बात ही कुछ और होती है आप बनाएगा घर पे बड़े हो या बच्चे सभी को खिलाएगा और मैं आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ कितना ये अच्छा है ये देखिए कितने इजली तूट रहा है न एकदम चिकना एकदम साइंग करता हुआ लड़ू कितना प्यारा और तोड़ने में एकदम मक्खन सा नरम एकदम वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो मेरी तो लाइक करना ना भूलेगा लाइक करके ही जाएगा मिलती मैं आप सगले वीडियो के साथ तब तक आप मुस्कुराते रहे ये अपना ख्याल रखिये अपनों का ख्याल रखिये बाए बाए मेरी यूटूब फैमली